वहीं डीआरडीओ के रिमोट कंट्रोल से चलने वाले दो रोबोट जो हैं, वो बचाव अभियान में अब शामिल हो गए हैं उत्तरकाशी में। वो भी जरा कैसे काम कर रहे हैं वो आपको जरा दिखाते हैं।
उत्तरकाशी के सुरंग में फंसे मजदूरों को सुरक्षित बाहर निकालने का राहत और बचाव अभियान जोरों पर है। इस अभियान को सफल बनाने के लिए डीआरडीओ ने रिमोट से चलने वाले अपने दो व्हीकल भेजे हैं, जिसको आप रोबोट भी कह सकते हैं आम भाषा में। पहला है CONFINED SPACE ROV, यानी कि दक्ष मिनी। लिमिटेड एरिया में इसका इस्तेमाल होता है। आर्म फोर्सेज और पैरामिलिट्री फोर्सेज आईईडी को हैंडल करने में इसका बखूबी इस्तेमाल करती है। 200 मीटर की रेंज है। बैटरी से चलने वाला व्हीकल दो घंटे तक काम कर सकता है। यह दो मीटर वर्टिकल और एक मीटर हॉरिजॉन्टल काम करता है। इसमें हाई रेजोल्यूशन कैमरा भी लगे हुए हैं। इसको कमांड एंड कंट्रोल दिया जाता है रेडियो फ्रीक्वेंसी के जरिए। और सबसे बड़ी बात, इसमें मैनिपुलेटर आर्म के जरिए 20 किलो का सामान भी उठा सकता है, यानी मजदूरों को जरूरत पड़ने पर आप खाना भी पहुंचा सकते हैं। और ये जो कैमरा जो है, ये जो इसको रियल टाइम देखा जा सकता है, इसका जो रिजल्ट होता है। दूसरा है SURVERILLANCE ROV, यानी कि दक्ष स्काउट। इसका इस्तेमाल निगरानी के साथ साथ बम को डिफ्यूज करने के लिए होता है। यह किसी भी जमीन पर चल सकता है, उबड़ खाबड़ हो या कैसा भी इलाका हो, सीढ़ी पर चढ़ सकता है, ढलान से उतर भी सकता है। इसमें जो कैमरा लगे हुए हैं, आगे पीछे चारों तरफ लगे हुए हैं और सब कुछ रियल टाइम आप देख सकते हैं, व्यू कर सकते हैं। और अच्छी बात यह है कि दोनों का जो है, जो मास्टर कंट्रोल जो है बैक पैक बेस्ड है, यानी आप इसको कहीं भी आसानी से लेकर जाया जा सकता है। हालांकि डीआरडीओ के ये दो रोबोट का इस्तेमाल एजेंसियां कैसी कर रही है, क्या कर रही है, इसके बारे में कोई जानकारी नहीं है। लेकिन डीआरडीओ का कहना है कि बचाव अभियान में जो एजेंसी लगी हुई है उन्होंने डिमांड की थी तो वो दे दिया है। डीआरडीओ का यह भी कहना है कि इसका इस्तेमाल एजेंसी जैसे भी जिस सूरत में करना चाहे उसे कोई परहेज नहीं है। बड़ी बात यह है कि मजदूर जो है सुरक्षित बाहर निकलना है। इसका इस्तेमाल सेना और पैरामिलिट्री फोर्सेज बखूबी करती है। डीआरडीओ का यह भी कहना है कि यह जो व्हीकल है यह पूरी तरह से कारगर है, परफेक्ट है। इसके पीछे है डीआरडीओ की दो दशक की मेहनत।